अपने राष्ट्र में तीन भरत हुए, एक ये दशरथ नंदन भरत, एक दुष्यंत नंदन भरत और एक हमारे भागवत जी के जड़ भरत। इन्हीं तीनों के आदर्श को देखते हुए इन तीनों के नाम पर इस राष्ट्र का नाम भारत पड़ा। इसी वंश में आदरणीय रंतदेव जी का प्रादुर्भाव हुआ। ऐसी निर्मलता रंतदेव जी के जीवन की सर्वस्व दे दिया, क्योंकि एक बार राज्य में दुर्भिक्ष पड़ गया था तो अपना पूरा भंडार खोल दिया प्रजा के लिए, जिसको जो चाहिए वो मांगे और ले जावे। थोड़ा सा पड़ोसी प्रांत से जल आया था, वो जलपान करने के लिए बैठे, तब तक एक चांडाल कुत्ता लेकर आ गया और बोला कि हमको बहुत प्यास लगी है और हमारे साथ ये कुत्ता है, इसको भी बड़ी प्यास लगी है। तुरंत देव ने अपना जल उसको दे दिया और उनकी आंखों से आंसू झड़ पड़े और आकाश के तरफ देखते हुए बोले, हे प्रभु, यदि तुम सबके घट-घट में विराजित हो और सबकी बातों को सुनते हो तो अंदर बैठ करके मेरी भी बातों को सुनो। मेरा एक निवेदन है सिर्फ, मुझे स्वर्ग नहीं चाहिए, बैकुंठ भी मत भेजना, नहीं चाहिए मुझे, केवल मुझे एक वर देना।
न कामयेऽहं गतिमीश्वरत्परा अस्तर्धियुक्तां मपुनर्भवं वा आर्तिं प्रपत्तेऽखिल देह भाजं अंतस्थितो येन भवन्ति दुःखाः। मुझे स्वर्ग नहीं चाहिए, केवल यही देना कि दुनिया में जितने जीव हैं उन लोगों का दुख जो है वो मुझे मिल जाए और मेरा सुख उन्हें मिल जाए। यानी संसार के जीवों का दुख मुझे मिल जाए और उनके दुख का अनुभव मैं करूं और मेरा सुख उन्हें मिले, और मुझे कुछ नहीं चाहिए प्रभु। तो उसके बाद वृष्टि हुई, दुर्भिक्ष का पराभव हुआ, विजय हो गई भक्ति की। इसी वंश में आगे चल के पांचाल वंश, कुरु वंश, कई शाखा पर शाखा, शाखा पर शाखा निकलती गई। लेकिन ययाति महाराज के जो ज्येष्ठ पुत्र थे यदु, कई पीढ़ी बीत जाने के बाद यदु महाराज के वंश में एक राजा हुए, उनका नाम पड़ा देवमेट।